आकाशवाणी मध्यप्रदेश से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं राना शाहिद। लोकसभा चुनाव के दूसरे चरण में प्रदेश के छह संसदीय क्षेत्रों में 12,828 मतदान केंद्रों पर सुबह सात बजे से मतदान जारी है। मतदाताओं में खासा उत्साह देखने को मिल रहा है। अब तक करीब 40 प्रतिशत मतदान हो चुका है। सर्वाधिक मतदान होशंगाबाद में पैंतालीस दशमलव सात एक प्रतिशत और सबसे कम रीवा में इकतीस दशमलव आठ पाँच प्रतिशत रहा है। इसके अलावा दमोह में सैंतीस दशमलव पाँच सात, खजुराहो सैंतीस दशमलव आठ नौ, सतना चालीस दशमलव आठ तीन और टीकमगढ़ में चालीस दशमलव दो एक फीसदी मतदान हो चुका है। होशंगाबाद संसदीय क्षेत्र से प्रदेश सरकार में मंत्री प्रहलाद सिंह पटेल ने नरसिंहपुर के एक मतदान केंद्र पर मतदान किया। रीवा में उप मुख्यमंत्री राजेंद्र शुक्ला अपने परिवार के साथ मतदान केंद्र पहुंचे और अपना वोट डाला। लोकसभा चुनाव के दूसरे चरण में आज प्रदेश में वोटिंग के दौरान कई जगह ऐसे दृश्य सामने आए जिनसे लोकतंत्र के प्रति आस्था और भी मजबूत हो जाती है। नर्मदापुरम लोकसभा सीट पर पचमढ़ी में नगर की सबसे बुजुर्ग महिला कस्तूरी शुक्ला मतदान के लिए पहुंची। उनकी आयु करीब 106 वर्ष है और कमर पूरी तरह झुक गई है, लेकिन उनका जज्बा था कि वो मतदान केंद्र में खुद चलकर अपना वोट डालने पहुंची। वहीं टीकमगढ़ सीट पर निवाड़ी के वीर सागर गांव के राहुल यादव ने अपनी बारात में जाने से पहले एक जिम्मेदार नागरिक होने का फर्ज निभाया व मतदान किया। दमोह के पथरिया विधानसभा में मतदान केंद्र पर दूल्हा एवं उनके परिजन बारात जाने से पूर्व मतदान के लिए उपस्थित हुए। लोकसभा चुनाव के दूसरे चरण में प्रदेश के छह संसदीय क्षेत्रों में मतदान हो रहा है। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने मतदाताओं से मतदान के अधिकार का उपयोग करने की अपील की है। मुख्यमंत्री ने सोशल मीडिया पर कहा कि लोकतंत्र के पर्व चुनाव में मतदाता हैं सबसे महत्वपूर्ण है। आज लोकसभा चुनाव 2024 के दूसरे चरण के तहत मतदान हो रहा है। उन्होंने सभी सम्मानित मतदाताओं से निवेदन किया कि वह मतदान के अधिकार का उपयोग कर देश के उज्जवल भविष्य के निर्माण में अपने दायित्वों का निर्वहन अवश्य करें। मध्यप्रदेश में चुनाव प्रचार चरम पर है। केंद्रीय गृह मंत्री और वरिष्ठ भाजपा नेता अमित शाह आज अशोकनगर एवं राजगढ़ लोकसभा क्षेत्रों में जनसभाओं को संबोधित कर रहे हैं। श्री शाह ने आज गुना में चुनावी सभा को संबोधित करते हुए कांग्रेस नेतृत्व पर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि यह चुनाव तीन करोड़ मत माताओं को लखपति दीदी बनाने, चार करोड़ गरीबों के घर बनाने और दस करोड़ परिवारों को बिजली बिल से मुक्ति दिलाने का है। वहीं कांग्रेस की ओर से प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष जीतू पटवारी, राज्यसभा सांसद विवेक तन्खा और पूर्व केंद्रीय मंत्री अरुण यादव आज बुरहानपुर में प्रचार कर रहे हैं। उन्होंने भाजपा पर आरोप लगाया कि वह बेरोजगारी और महंगाई जैसे मूल मुद्दों से ध्यान भटकाने के लिए विवादित विषयों को हवा दे रही है। कांग्रेस की राष्ट्रीय प्रवक्ता सुप्रिया श्रीनेत ने आज भोपाल में पत्रकार वार्ता कर पार्टी के घोषणा पत्र पर विस्तार से जानकारी दी। प्रादेशिक समाचार एकांश आकाशवाणी मध्य प्रदेश द्वारा लोकसभा चुनाव में शत प्रतिशत मतदान सुनिश्चित करने के लिए जनता की आवाज आकाशवाणी के साथ नामक एक खास कार्यक्रम शुरू किया है। इसमें हम आम लोगों द्वारा मतदान के लिए की जा रही अपील को शामिल कर रहे हैं, जिससे अन्य श्रोता भी मतदान के लिए प्रेरित हों। आप भी अपनी आवाज में मतदान के महत्व पर केंद्रित अधिकतम 40 सेकंड का एक बढ़िया सा वीडियो संदेश रिकॉर्ड करिए और हमारे व्हाट्सएप नंबर नौ चार शून्य छह पाँच दो तीन शून्य तीन पाँच पर अपने नाम और निवास स्थान के नाम के साथ भेज दीजिए। हम आपके संदेशों को प्रतिदिन समाचारों के साथ प्रसारित करेंगे और हाँ, आप भी मतदान अवश्य करिए। प्रदेश में एक तरफ जहां गर्मी रफ्तार पकड़ रही है, वहीं पश्चिमी विक्षोभ, साइक्लोनिक सर्कुलेशन और ट्रफ लाइन की वजह से पिछले छह दिन से बारिश हो रही है। मौसम विभाग ने आज ग्वालियर, नीमच, मंदसौर, आगरमालवा, राजगढ़, शाजापुर, श्योपुर कलां, शिवपुरी, गुना, अशोकनगर, विदिशा और सागर में ओले बारिश का ऑरेंज अलर्ट है। राजधानी भोपाल के कई इलाकों में आज सुबह हल्की बारिश हुई। इस बुलेटिन में बस इतना ही। दीजिए इजाजत। नमस्कार।